नमस्कार दोस्तों, Meri Bhojanshala में मैं इंदु भावसार आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी के साथ भरमा चटपटे लाल मिर्ची की अचार की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस अचार को हम बना करके साल भर तक खा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर करें। तो चलिए अचार बनाना शुरू करते हैं। इस अचार को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम मोटी लाल मिर्ची ली है। इसको अच्छी तरह से धो करके और सूती साफ कपड़े से पोंछ लिया है। इसके पानी को अच्छी तरह से सुखा दिया है। तो सबसे पहले हम अचार के लिए मसाले देख लेते हैं। मसाले के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चार बड़े चम्मच सौंफ, मोटी वाली सौंफ है, चार बड़े चम्मच मेथी दाने, तीन चम्मच राई की दाल, तीन चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन, एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, एक चम्मच हल्दी पाउडर और 200 ग्राम लिया है सरसों का तेल। तो मैं इस अचार को सरसों के तेल से बना रही हूँ, आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से बना सकते हैं। और एक बड़े साइज का नींबू लिया है, इसका हम रस निकालेंगे। तो सबसे पहले हम तेल को गर्म रख देते हैं। तेल को हमें जब तक के गर्म करना है जब तक के इसमें से धुआँ नहीं उठने लग जाता है। जैसे ही इसमें से धुआँ उठेगा हम गैस को बंद कर देंगे और इस तेल को ठंडा करने के लिए हम नीचे उतार देंगे। ये देखिए, तेल हमारा बहुत ही अच्छे से गर्म हो गया है। तो हम गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा करने के लिए नीचे उतार देते हैं। तेल ठंडा होता है तब तक कि हम सारे मिर्चियों को कट कर लेते हैं। तो मिर्ची को काटने के लिए सबसे पहले हम इसके डंठल को हटा देते हैं और इसके बाद मिर्ची में हम इस तरह से चीरा लगाएंगे। और अब हम मिर्ची में से बीजे निकाल करके अलग रख लेते हैं। इन बीजों को हम फेंकेंगे नहीं, इसे हम अचार के मसाले में डालेंगे। इससे हमारा अचार काफ़ी चटपटा हो जाएगा। तो अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद नहीं है तो आप इन बीजों को हटा सकते हैं। और अब हम इसी तरह से सारे मिर्चियों को काट करके तैयार कर लेते हैं। और अब हमने ये जो बीजे रखे हैं, इन बीजों में से जो सॉफ्ट वाला हिस्सा है इसे निकाल करके अलग हटा देते हैं। ये देखिए, मैंने सारी मिर्चियों को कट कर लिया है और इसके बीजे निकाल करके अलग कर लिए हैं। तो अब हम गैस चालू करके कढ़ाई रख देते हैं और इसमें हम डाल देते हैं मेथी दाने। और अब हम मेथी दाने को लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट तक रोस्ट करेंगे। गैस की आंच को हमें मीडियम ही रखना है।
देखिए, मेथी दाने हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए, इसमें से सिकने की खुशबू आ रही है। तो हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब हम इसी कढ़ाई में सौंफ डाल देते हैं और सौंफ को भी लगातार चलाते हुए एक से डेढ़ मिनट तक मीडियम आंच पर रोस्ट कर लेते हैं। ये देखिए, सौंफ भी हमारी अच्छे से सिक गई है, तो इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब हम मिक्सी जार में सिके हुए मेथी दाने और सिके हुए सौंफ को डाल करके इसका दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। ये देखिए, मैंने इसे दरदरा सा पीस लिया है। और अब हमने जो ये मिर्ची के बीजे रखे हैं, इन बीजों को इसमें डाल करके मिक्सी को हम एक बार चला लेते हैं। बीजे डालने के बाद में मिक्सी को मैंने एक बार चला लिया है। तो अब हम इन मसालों को एक प्लेट में निकाल लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे बाकी के बचे हुए मसाले, राई की दाल, अजवाइन, अमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर, हींग डाल देते हैं और नमक डाल करके सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है। और अब हमने एक नींबू लिया था, इस नींबू का रस निकाल करके रखा हुआ है, इसको भी हम इसमें डाल देते हैं और फिर से सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो सारे मसाले अच्छे से मिक्स कर लिए हैं, लेकिन ये मसाला काफ़ी सूखा लग रहा है। तो अभी हम इसमें डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच भर के सरसों का तेल। सरसों का तेल हमने जो गर्म करके रखा था, इस तेल को हम इसमें एक बड़ा चम्मच भर के डाल देते हैं और इसे फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये मसाला अब हमारा मिर्ची में भरने के लिए तैयार है। तो हम एक मिर्ची में करीब एक से डेढ़ चम्मच मसाला भरेंगे और इस मसाले को अच्छे से इस तरह से दबाएंगे ताकि मसाला बाहर नहीं निकले। इसी तरह से हम सारी मिर्चियों में मसाला भर करके तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर सारे मिर्चों में मसाला भर करके तैयार कर लिया है और इतना मसाला हमारे पास बचा है तो इसे भी हम अचार में डालेंगे। और अब मैंने यहाँ पर अचार को स्टोर करने के लिए कांच का कंटेनर लिया है। इस कंटेनर को अच्छे से धो करके सूती साफ कपड़े से पोंछ करके और इसके बाद फिर मैंने इसे 10 से 15 मिनट के लिए धूप में रख दिया था ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो सूख जाए। और अब हम इसमें मिर्चियाँ भरेंगे। तो मिर्ची को भरने से पहले हम इसे तेल में अच्छे से डिप कर लेते हैं ताकि मसाला अच्छे से सेट हो जाए। और अब हम मिर्ची को कंटेनर में भर देते हैं।
इस तरह से करने से मसाला अच्छे से सेट हो जाता है। तो अभी मैंने यहाँ पर आधी मिर्ची भर दी है और जो हमने मसाला बचाया है, इस मसाले को हम इसके ऊपर डाल देते हैं। तो आधा मसाला हम अभी डाल देते हैं और आधा मसाला हम मिर्ची, पूरे मिर्ची को भरने के बाद में ऊपर से डालेंगे। तो मैंने सारे मिर्चियों को कंटेनर में भर दिया है। अब हम बाकी बचाया मसाला भी इसके ऊपर डाल देते हैं। और अब हम बाकी बचा हुआ तेल भी इसमें डाल देते हैं। अगर अचार में तेल अच्छे से भरा हुआ होता है तो अचार ख़राब नहीं होता है। और अब आप इस अचार के कंटेनर को ढक करके तीन से चार दिन तक धूप में रखें। तीन से चार दिन में ये अचार खाने के लायक हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको अचार की रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Meri Bhojanshala को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें, जिससे कि मेरी आने वाली हर रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, आपका बहुत बहुत धन्यवाद मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।